आप सभी को राम राम। मैं आचार्य किशन महेश्वरी आप सभी का आध्यात्म ज्योतिष में स्वागत करता हूं। आज हम आप सभी को धनतेरस के विषय में एक गुप्त रहस्य बताते हैं। एक ऐसी पद्धति, एक ऐसा विषय जो भी इस प्रयोग को करेगा निश्चित पूरे साल वो स्वस्थ भी रहेगा और धन की कृपा बनी रहेगी, कभी भी धन का अभाव नहीं होगा। ये एक शोधित आजमाया हुआ उपाय हम आपको बताते हैं। धनतेरस के दिन धनतरी भगवान अमृत की कलश लेके भागे थे। उस दिन जितना भी अमृत पृथ्वी पे पड़ा तो जड़ी बूटी का निर्माण हुआ था, औषधि का निर्माण हुआ था। निश्चित अपने घर के आसपास या आपकी जो भी चित परिचित है, जिस भी आप आश्रम में जाते हैं, मंदिर जाते हैं, वहां देखिएगा कोई बीमार व्यक्ति हो तो उसको कहीं से मेडिसिन दिलाइए। दवा का दान सबसे ज्यादा जरूरी है धनतेरस के दिन करना। और सुबह आप सबसे पहले 1 किलो नमक और एक झाड़ू खरीद के लाइए, इससे पहले कुछ मत खरीदिए। सुबह उठिए, फटाक दे बाजार जाइए और 1 किलो नमक और एक झाड़ू खरीद के आप लाइए। जो झाड़ू और नमक के साथ पैसा आए उस पैसा को आप संभाल के रखिएगा। मान लीजिए झाड़ू आई 70 रुपए की, तो आप उन्हें 100 का नोट दीजिए। नमक आया 40 रुपए का, उसे 100 का नोट दीजिए। ऑटोमेटिक रिटर्न पैसा आएगा। वही पैसा उस नमक और झाड़ू के साथ जो आएगा, वहां से धन का आगमन आपके घर में शुरू हो गया। अब आप क्या करें जिससे विशेष धन आए। 23 तारीख का संडे है, गुलिक काल 3:30 से 4:30 के बीच में है। उस पीरियड में आप बाजार से 5 कोड़ी पीले रंग की और 3 गोमती चक्कर और 1 साबुत हल्दी, वो हल्दी टूटी हुई ना हो और टेढ़ी मेढ़ी ना हो, ये खरीदते समय ध्यान रखिएगा। इन सब सामान को, ये 5 और 3 8 और 1 9, 9 हो गया।
इसको एक लाल रंग के कपड़े में पोटली बना लीजिए और उस पोटली को आप गणेश जी लक्ष्मी जी के समक्ष रखिए 3 दिन। धनतेरस, छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली और भैया दूज और गोवर्धन पूजा। पांचवें दिन इस पोटली को उठा करके वहां रखिए जहां आपके भगवान घर में विराजमान हैं। नित नेम इसको धूप बत्ती दिखाइए, देखिएगा पूरी साल निश्चित तौर पे पूरे विश्वास के साथ धन की कमी आपको नहीं रहेगी। ऐसा ये आजमाया हुआ प्रयोग आपको बताया गया है, आप आजमा के देखिए, आपको निश्चित फायदा होगा। अभी हमारे सामने एक सवाल आया कि गरीब लोग क्या खरीदें धनतेरस पे जिससे धन की कृपा बनी रहे। अब सबसे पहले वो एक कटोरे में चावल और एक कटोरे में चीनी वो अपने घर में भर के रख लें। चीनी मंगल और चंद्रमा चावल। चंद्रमा और मंगल का जब मिलन होता है जन्म पत्रिका में तो महालक्ष्मी योग बन जाता है। तो वो एक कटोरा चीनी एक कटोरा चावल जो रखेगा उसके पास धन की कमी नहीं रहेगी। इतना तो जरूर वो सोना चांदी की जगह खरीद के ले आए। अब 12 राशियों वालों को किस चीज का भगवान को भोग लगाया जाए जिससे उनको बहुत फायदा हो? तो मेष राशि वाले सफेद छेने की कोई मिठाई का भोग लगाएं, वृष राशि वाला परमल मिठाई का भोग लगाएं, कर्क राशि वाले भगवान जी को गुड़ से बनी हुई मिठाई का भोग लगाएं और सिंह राशि वालों को हो सके घिया या पिस्ता अपनी सामर्थ्य के अनुसार ग्रीन मिठाई का भोग लगाएं और कन्या राशि वालों को सभी को मोदक यानी लड्डू का भोग लगाना और तुला राशि वालों को सफेद रसगुल्लों से भोग लगाएं। वृश्चिक राशि वालों को काले गुलाब जामुन का भोग लगाएं और धनी राशि वालों को मूंग दाल की बर्फी या बेसन की बर्फी का भोग लगाना चाहिए। मकर राशि वालों को गुलाब जामुन का भोग लगाना चाहिए और कुंभ राशि वालों को हो सके सामर्थ्य हो तो काजू की बर्फी का भोग लगाएं और मीन राशि वालों को बादाम या अखरोट की बर्फी का भोग लगाना चाहिए। ये ध्यान रहे, भोग तभी स्वीकार होगा जब उसमें तुलसी दल डलेगा। बिना तुलसी दल डाले भोग ना लगाएं। ये विशेष मैंने अध्ययन की बात आपको बताई है। आशा है आप सबको पसंद आई होगी। नमस्कार।